अपने यूटूब चैनल इजेल्थ टिप्स पे दोस्तों बालों का जड़ना अज के समय में जैसे आम बात हो गई है हमारे आसबाद जयातर रिलेटिव्स में हम यार रोज सुनते ही रहते हैं कि यार मेरे भी बाल जड़ गए और मेरे भी बाल जड़ गए तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बाल जड़ने के कारण बताएं क्योंकि बिना कारण जाने आप खुद को इस प्रोब्लम से कैसे बचा सकते हैं अगर अभी आपके बाल सही सलामत है तो फिर आपको और भी जड़ ज़रूरी हो जाता है इन कारणों को जानना तो देखिए दोस्तों पुरसों में जो बाल जड़ने की प्रोब्लम सोती है वो जैनेटिक मतलब के पहले आपके दादा, पड़ दादा, फिर पिता जी और ऐसे ही पीडी दर पीडी ये बाल जड़ने की समस्चा चलती रहती है तो इसके इलाज में आप ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते हैं बड़ अच्छा आहार और सही लापिस्टैल अपना कर आप बाल जड़ने की ये जैनेटिक प्रोब्लम को थोड़ा कम कर सकते हैं अगर आप ज़्यादा मानसिक तनाव लेते हैं तो उससे भी आप गंजे हो सकते हैं क्योंकि टैंसन लेने का बुरा असर सरी में हार्मोन्स की ग्रोथ पर पड़ता है और जब हार्मोन्स ही सही से ग्रोथ नहीं करेंगे तो सिंबल है कि आपके बाल जड़ने श्टार्ट हो लेते हैं उससे भी आपके बाल गेने लगते हैं बाल जड़ने के हार्मोनल कारण भी हो सकते हैं जब सरी में हार्मोनल चेंजिस होते हैं तो उससे भी आपके बाल कभी कभी जड़ने स्टार्ट हो जाते हैं दोस्तों अगर सरी में थाराइड का सराव सरी से नहीं होता है त सेंपू, हेरोयल, जेल, कंडिशनर, जो की कैमिकल से मिलकर बने होते हैं और जब आप लंबे समय तक इनको यूज करते हैं तो बदले में ये आपको गंजा पनी देते हैं दोस्तो पोड़क्ट्स यूज करें बट ऐसा पोड़क्ट्स यूज करें जो कि आहरोयदी को और आपके बालों के लिए सही हो दोस्तो बालों को गुंगुने पानी से कभी ना दोए बालों को धोने के लिए ताजा पानी यूज करें क्योंकि यह जो गुंगुना पानी होता है आपके बालों की जड़ों को कम जोर करता है जिसका आपके बाल गेरना और गंजापन की समझा हो सकती है बालों में रूसी होना भी बाल जड़ने का कारण होता है इसलिए जब भी बालों में ओल लगाएं जड़ों तक लगाकर मसाज करें कुछ तेर के लिए दोस्तो लंबे समय तक बालों की सफाई ना करने से भी बाल जड़ने लगते हैं इसलिए रोज बालों को सफाई करें अच्छे से इसके लिए आप आईरवेदिक उपाई अपना सकते हैं क्योंकि यह देशी नुस के आपके बालों को हमेसा सबस्तर रखें करें